janmashtami पर सभी के घर में mewa paag तो बनता ही है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि mewa paag जमता नहीं है, तो इसके लिए आज मैं आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। इससे आपका mewa paag एकदम अच्छे से जम जाएगा इजीली। तो सबसे पहले कढ़ाई में घी डालेंगे। मैंने यहाँ एक चम्मच भर के घी डाल दिया है। घी गर्म होने के बाद एकदम लो फ्लेम पर इसमें काजू और बादाम डाल दिए हैं। वन फोर्थ cup मैंने काजू बादाम डाल दिए हैं और इनको जो है लो फ्लेम पर इस तरीके से भून लिया है। जब ये हल्के से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तब हम इनको बाहर निकाल देंगे। उसके बाद कढ़ाई में एक चम्मच घी और डालेंगे और इसमें डालेंगे Gond. तो मैंने वन फोर्थ cup Gond लिया है यहाँ। Gond को भी लो फ्लेम पर इस तरीके से भून लेंगे। जैसे जैसे Gond भुनने लगेगी ये फूलने लगेगी और इस तरीके से वाइट वाइट हो जाएगी। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए तब हम इसे बाहर निकाल देंगे। उसके बाद जो कढ़ाई में घी रह गया था उसमें हम Makhane डाल देंगे। तो 1 cup मैंने यहाँ Makhane डाल दिए हैं। Makhane को लो फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्पी होने तक भून लेंगे। Makhane अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, अब इनको भी एक प्लेट में निकाल देंगे। उसके बाद कढ़ाई में बिल्कुल थोड़ा सा घी डालेंगे और इसमें मिगी के बीज डाल देंगे, यानी कि खरबूज के बीज डाल देंगे। खरबूज के बीज को एकदम लो फ्लेम पर रोस्ट करना होता है, वरना ये जल जाते हैं। जैसे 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 ही इनमें चट-चट की आवाज़ आने लगे इसमें हम Khas khas डाल देंगे दो चम्मच और थोड़ी सी किशमिश डाल देंगे और इनको भी रोस्ट कर लेंगे। लो फ्लेम पर ही सारी चीज़ों को रोस्ट करना है, वरना ये जल जाएंगी। थोड़ी देर रोस्ट करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेट किया हुआ नारियल। आप चाहें तो गोले का बुरादा भी ले सकते हैं, लेकिन ये कद्दूकस करने के बाद नारियल जो है ज़्यादा अच्छा लगता है, तो मैंने इसमें डाल दिया है। इसको भी थोड़ी देर के लिए भून लिया है। उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है, उसको भी एक प्लेट में निकाल देंगे। उसके बाद अभी हमें सारी चीज़ों को क्रश कर लेना है। तो मैंने ये जो काजू बादाम लिए थे इनको जो है क्रशर में इस तरीके से क्रश कर लेंगे। तो थोड़े जो मोटे-मोटे काजू बादाम रहते हैं ना, वो अच्छे लगते हैं पाक में। तो इस तरीके से मैंने इनको जो है क्रश कर लिया है और एक प्लेट में निकाल देंगे। उसके बाद ये जो Gond और Makhane हमने फ्राई किए थे इनको भी इस तरीके से क्रश कर लेंगे एक ग्लास की हेल्प से। बहुत ज़्यादा बारीक इनको क्रश नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा मोटा ही रखना है, यानी कि दरदरा रखना है। तो इस तरीके से इनको क्रश कर लिया है। उसके बाद अब चलते हैं mewa paag बनाने के लिए। तो यहाँ मैंने फिर से वही कढ़ाई ले ली है और इसमें दो cup चीनी डाली है। तो mewa paag बनाने के लिए जितनी हम चीनी लेते हैं उसका आधा पानी डालते हैं। तो दो cup चीनी में मैंने 1 cup पानी डाला है और चीनी को अच्छे से घुलने देंगे। तो चीनी अच्छे से घुल चुकी है, लेकिन अभी हमें इसका पाक जमाना है, तो इसलिए हम इसको जो है थोड़ी देर और पकने देंगे जब तक कि इसमें एक तार वाली चाशनी बनकर तैयार नहीं हो जाती। चाशनी को मैंने अच्छे से पका लिया है और अब जब मैं इसे स्पैचुला से इस तरीके से गिरा रही हूँ तो ये देखिए धीरे धीरे चाशनी के एक एक ड्रॉप जो है नीचे गिर रही है। या फिर आप थोड़ी सी चाशनी को स्पैचुला पे ठंडा कर लें और इस तरीके से फिंगर्स के बीच में चेक करें तो ये देखिए इसमें जो है एक तार बन रहा है, यानी कि चाशनी हमारी बिल्कुल पर, परफेक्ट बनकर तैयार है। पाक बनाने के लिए हमें इसी तरीके की एक तार वाली चाशनी चाहिए होती है। उसके बाद इसमें हम जो है ये सारे ड्राई फ्रूट्स जो हमने क्रश कर लिए थे वो डाल देंगे। डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और इनको जब तक पकाएंगे चाशनी के साथ जब तक कि ये जो है एकदम जमने वाली कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाए। अभी मैं आपको बताऊंगी जमने वाली कंसिस्टेंसी में किस तरीके से होगी। तो इस तरीके से अभी इसको लगातार चलाते हुए पकाते रहेंगे। ये देखिए इस तरीके से अभी आप देख रहे हैं काफ़ी थिक हो चुका है और जब मैं इसे स्पैचुला से गिरा रही हूँ तो चाशनी और ड्राई फ्रूट्स जो हैं एक साथ गिर रहे हैं, अलग-अलग नहीं गिर रहे हैं, यानी कि अच्छे से जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ चुका है। गैस का फ्लेम कर दिया है ऑफ और एक प्लेट में मैंने घी लगा लिया था और उसमें जो है इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। जल्दी से ये प्रोसेस हमको करना है और डालने के बाद इनको जो है पूरी प्लेट में जो है इस तरीके से फैला देना है। पूरी प्लेट में अच्छे से इसको जो है सेट कर देंगे। तो यहाँ मैंने इसको सेट कर दिया है। उसके बाद इसको गरम-गरम में ही हम जो इसमें कट लगा देंगे, वरना ठंडा होने के बाद इसमें कट लगाना मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए थोड़ी सी गरम में ही इसमें हम जो है कट लगा देंगे। उसके बाद इसको जो है एकदम अच्छे से ठंडा होने देंगे। तो अभी इसको ठंडा होने देते हैं। अभी हमने जो पाक जमाया था वो अच्छे से ठंडा हो चुका है और जो हमने कट लगाया था उसको एक बार और इस तरीके से नाइफ़ की हेल्प से कट कर लेंगे, जिससे कि पाक हमारा जो है इजीली निकल आए। तो ये देखिए कितना अच्छा हमारा mewa paag बनकर तैयार हुआ है। तो जैसे मैंने आपको बताया, अगर इसी तरीके से आप भी इसको जमाएंगे तो आपके पाक भी एकदम परफेक्ट जमकर तैयार होंगे और janmashtami पे आप भी इजीली ये जो है mewa paag बनाकर अपने कृष्ण जी का भोग लगा पाएंगे। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।